सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला दोस्तों कि आप यदि HDFC bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना चाहते हैं April महीने में, तो फिर आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आज है फर्स्ट April और April महीने में HDFC bank की तरफ से fd में क्या बदलाव है दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। एंड दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे HDFC bank का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों एंड एंड आपको करना है क्या, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो HDFC bank का fd टेबल है ये ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं अप्लीकेबल फ्रॉम नाइन्थ फरवरी 2024, यानी कि दोस्तों 9 फरवरी 2024 को fd में रिवाइज किया गया था, उसके बाद अभी तक कोई रिवाइज नहीं किया है। तो दोस्तों एंड हो सकता है April महीने में, महीने में 10 या 15 तारीख के बीच में HDFC bank में कोई अपडेट लेकर के आएगा fd को लेकर के। तो दोस्तों एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि 7 दिन से 14 दिन का Fixed Deposit कराता है या फिर 15 दिन से 29 दिन का Fixed Deposit कराता है तो 3.00% जनरल पब्लिक को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा एंड 3.50% सीनियर सिटीजन को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप मान लीजिए 30 दिन से 45 दिन का Fixed Deposit कराते हैं तो 3.50% जनरल पब्लिक को एंड 4.00% सीनियर सिटीजन को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे है 46 दिन से लेकर के 60 दिन तक। दोस्तों आप यदि 46 दिन से लेकर के 60 दिन का Fixed Deposit कराते हैं या फिर आप 61 दिन से लेकर के 89 दिन का Fixed Deposit कराते हैं या फिर आप 90 दिन से लेकर के 6 मंथ तक यदि आप Fixed Deposit कराते हैं HDFC bank में तो 4.50% जनरल पब्लिक को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा एंड 5.00% सीनियर सिटीजन को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे फिर 9 मंथ ऑन डेज से लेकर के ऑन ईयर्स तक। दोस्तों आप मान लीजिए 9 महीना एक दिन से लेकर के एक साल का Fixed Deposit कराते हैं तो 6.00% जनरल पब्लिक को एंड 6.50% सीनियर सिटीजन को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे एक साल से लेकर के 15 महीना तक। दोस्तों आप यदि एक साल से लेकर के 15 महीना का Fixed Deposit कराते हैं तो 6.60% जनरल पब्लिक को एंड 7.10% सीनियर सिटीजन को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ 18 महीना से लेकर के आप यदि 21 महीना का Fixed Deposit कराते हैं HDFC bank में तो फिर आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा 7.25% एंड सीनियर सिटीजन को मिलेगा 7.75%। तो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे आप मान लीजिए तीन साल एक दिन से लेकर के चार साल सात महीना का Fixed Deposit कराते हैं Hdfc Bank में तो seven point zero zero percent general public को मिलेगा and seven point fifty percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों लास्ट में जो कि है पाँच साल एक दिन से लेकर के दस साल का। दोस्तों पाँच साल एक दिन से लेकर के दस साल तक यदि आप Fixed Deposit कराते हैं तो फिर seven point zero zero percent general public को मिलेगा and seven point seventy five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि Hdfc Bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना चाहते हैं और इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा दोस्तों कि आप 18 महीने से लेकर के इक्कीस महीना का जो fd प्लान है उस fd प्लान में आप इन्वेस्ट कीजिए, जिससे आपको seven point twenty five percent rate of interest मिलेगा जनरल पब्लिक को और seven point seventy five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों। एंड वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।